कि नमस्कार दोस्तों केविल मोटर से आप सभी भाहियों को दोस्तों का फिर से एक वर्स वागत है तो आज एक टॉपिक पर बात करने का था तीन-चर दिन से थोड़ा सा बीजी शेडूल था वॉडर और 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 तो रिस्पॉंस आ रहा है तो हर किसी का वीडियो बनाने का तो उसी सबसे टाइम के मुताबिक बन नहीं पाता लेकिन चलो एक का दूसरा तो आपते में एक दो वीडियो तो बना देंगे कोई दिक्तर नहीं तो आज का में टॉपिक है आप जो ज्यादा रिस्पॉंस आ रहा है विल कोवर में अपना टाटा यह स्कैरी पिक अप ज्य जो स्थील में रेडियम के साथ में जो जाता है तो माल जा रहा है अच्छी तरह यह सब्सें में बहुत से जगब गया है तो हर किसी का पॉसिबल नहीं लोगों को सौरी उनको थोड़ा सा फूरा लगया कि अपना माल आया है लेकिन वीडियो नहीं बनाया है तो फिटिंग तो एक तीन मिनिट का क्रॉस वीडियो बना दो और मुझे सेंग कर दो मैं आपको वीडियो डाल दोंगा अपने चैनल में तो चलो आज के वीडियो में बात कर लेते हैं ज्यादा वक्त जाया करें बज़र तो शुरत कर देंगे जो दिखाई दे रहा है सामने यह अपना प हाई के ओर्डर है यह मटेरियल जा रहा है आसाम है तो ज्यादा तर हमें रिस्पॉंस आसाम शिलोंग मेगा लेया वेस्ट पैंगॉल बिहार कि उतराकंड और तैमेल लाडो अभी तक तो इन राज्जों में ज्यादा माल गया है यानि आपते में तीन चार तीन तर और तो इसी रूट के है तो यह स्टील वील कर रहा है वही त्रेडियम अपना पीकप का जो चाहूदा 15 इंची में लग जाता है तो यह दो पीस हो गए एक बंदे हैं जो उनको यह चाहिए था आसाम में तो इनका वह चार पीस का एक सेट यह निकल रहा है आज आज तो संडे आज करने निकलेगा लेकिन आज पैकिंग कर रहा हूं पैकिंग करके मैं एक बंदिक आमर जो है बंदा उसको दे दोलगा वह सुबह में ट्रांस्पोर्ट में या अपना प्रोपेशनल कुरियर में डाल देगा तो यह चाहर पीस हो गए अपना इसके उपर आभी जो लगने वा इस तरह तो यह पूरा पूरा विल्कवर हो गया है तो इस तरह दिखाई देता है कि 14 नंबर और पंदरा नंबर कॉमन साइज तो जैसे कि वीडियो में देख वार है हर किसी स्टार यह हर एक प्लेट पे लग जाएगा प्लेट चल रहा है अब फिलाल भाई का नाम है अनुर अनुरूल हक कर आशाम के इसे तो उनको बहुत सारा माल चाहिए ता लेकिन शुरुआत में थोड़ी सा ओर्डर करके देख रहे हैं कि माल कैसे आता है तोड़ा सा वरोसा भी चाहिए कि माल ठीकतर कैसे आता है जो बात नहीं आप ठोड़ा ठोड़ा करके भी माल ले सकते हो लेकिन एक प्रॉबलम है हर टाइम आपको ट्रांसपोड का अलग से चैर्चेज एक्स्टा लगेए गा क्योंकि क्या एकी बार अगर ट्रांसपोड में जाता माल जाता है 3-4 किलो 5-10 किलो तो तो ठोड़ा सा वीडियो में यह बात कर लेते हैं यह अपना ब्राकेट पट्टी है जो क्लैम बोल दिया है अब क्लैम पट्टी ब्राकेट बोल सकते हो यह तीन नट वाला है यह पांच पॉल्ट रहता अपना पीकप को रेगुलर तो यह दो नट ऊपर के बढ़ जाएंगे दो बोल्ट में और नीचे का जो सेंटर वाला बोल्ट चाकी दिया हुआ है तो एक हाली पीकप के लिए यूज होता है यह क्लैम्प हम इस विलकोर के साथ में दे देते हैं यह साथ में आता है साथ में मिनिमम चार्जेस रहता है ज्यादा ने क्योंकि यह अलग से बना के लेते हैं तो यह पी बना सकते हो अपरिकेशन में आसान है अलग गाड़ियों के लिए अलग आएगा टाटा एस और कैरी के लिए क्लैम्प दो बोल्ट काता है और यह अगला एटम है अपना पांच बोल्ट वाला पीछे पीछे के पाईये में पिकप के लिए बढ़ेगा शातरा सेंटर के लिए बढ़े गई जो ट्रैवलर रहता है जो पांच पूल्ट है चायद दपना बड़ा दोस्त में बैट जा सकता है तो यह स्टील कोटिंग अच्छी है यह वह स्टील है यह वाला विलकेप और यह स्टील कोटिंग है यह साल एक साल के अंदर तक कोई प्रॉब्लम नहीं यह तो दोड़ा सा मिक्स रहता है लोहे का अंदर से लोहे का पत्रा जूब बोलते हैं और उपर से स्टील कोटिंग है तो फिनिशिंग सही है इसमें एक सस्ता वाला माल आता था अब यह नहीं है आने के बाद में इसका प्राइज पर थोड़ा सा कम कर देंगे यह थोड़ पीज जा लें तो ओडर छोड़ दो कोई अगर चीज हो तो बेंदास होके बोल दो तो आज के वीडियो में इतना ही तो यह वीडियो पोस्ट होगा कल कल ट्रांसपोर्ट में शाम बज़े माल लेगा शाम पांच बज़े तो मैंनों तीन चार दिन लगें कि पारटी के पाज़ा नहीं कि यह आसाम कमटरे लें तो आसाम के भाई देख रहे हैं माल पहुंचने के बाद में फिटिंग करते टाइम एक वीडियो बना दो और माल सही आने के बाद में भी कमेंट डाल दो माल आची दरस से मिल गया जो चलो दोस्तों मिलते हैं आगले वी करते हैं